मैं हूं मोहित खान और एक बार फिर आप सभी के साथ जुड़ चुका हूं प्रो कबड्डी की लाइव अपडेट लेकर। Pro Kabaddi Season 8 में आज चौवालीसवें दिन के मुकाबले खेले गए और Double Header मुकाबले आज हम सभी को देखने को मिले, यानी आज के दो मुकाबले थे और दोनों ही मुकाबले हो चुके हैं। पहले मुकाबले में जयपुर की जीत हुई थी तो दूसरे मुकाबले में तमिल थलाइवास की टीम ने भी जीत दर्ज कर ली है। यानी Double Header की शुरुआत हुई थी Jaipur Pink Panthers और Dabang Delhi के मुकाबले से, और इस मुकाबले में Jaipur Pink Panthers ने बाजी मारकर पॉइंट टेबल में चौथे पोजीशन की दावेदार बन गई, यानी चौथे पोजीशन पर पहुंच गई। तो दूसरा मुकाबला खेला गया Telugu Titans और तमिल थलाइवास के बीच में। इस मुकाबले के अंदर तमिल थलाइवास की टीम जीत गई है और पॉइंट टेबल में पांचवें नंबर पर पहुंच गई है। यानी दो उलट फेर पॉइंट टेबल में आज हमें देखने को मिले, क्योंकि Jaipur Pink Panthers की टीम पॉइंट टेबल में नौवें नंबर पर थी जो पहुंच चुकी है अब चौथे नंबर पर, और तमिल थलाइवास की टीम दसवें नंबर पर थी जो अब जा पहुंची है पॉइंट टेबल में पांचवें नंबर पर। वहीं Telugu Titans को जो दूसरी जीत की कहते हैं ना तलाश है लगातार, वो अभी भी इस मुकाबले के अंदर पूरी होते हुए हमें नहीं दिखी है। यानी अभी भी दूसरी जीत के लिए Telugu Titans की टीम जूझती हुई नजर आई इस मुकाबले के अंदर, और आज एक बार फिर इन्हें दूसरी जीत नहीं मिली है इस सीजन की। यानी लगातार मेहनत हो रही है इस टीम की तरफ से, लेकिन आज तो एक बड़े अंतर से हार का सामना करना पड़ा है और ये हार का अंतर रहा है आज अठारह पॉइंटों का। लास्ट में एक मिनट के अंदर 21 पॉइंटों का अंतर था, लेकिन लास्ट में तीन पॉइंट आप कह सकते हैं तमिल थलाइवास की तरफ से फालतू दिए गए आज, जिसके चलते ये 18 पॉइंटों का फर्क है। लेकिन 18 पॉइंट यानी बड़े मार्जिन से इस मुकाबले के अंदर तमिल थलाइवास की टीम ने जीत दर्ज की है और Telugu Titans को एक बड़ी हार का सामना करना पड़ा है। 40 मिनट के खेल के अंदर पूरे 40 मिनट दबदबा रहा आज इस मुकाबले के अंदर। तमिल थलाइवास का शुरुआत से लीड लेना शुरू किया, जो बढ़ती गई बढ़ती गई और मुकाबला अंत होते होते 18 पॉइंटों की लीड लेने में ये टीम कामयाब हो गई आज इस मुकाबले के अंदर। यानी बड़ा ही शानदार खेल दिखाया। पिछले मुकाबले में 18 पॉइंटों की जीत और आज एक बार फिर 18 पॉइंटों की जीत। पिछले मुकाबले में बेंगलुरु बुल्स को बड़े अंतर से हराया था तमिल थलाइवास ने, आज एक बार फिर अच्छा प्रदर्शन करते हुए Telugu Titans को भी हरा दिया है। और पॉइंट्स टेबल में सबसे अच्छी बात यह है कि तमिल थलाइवास की टीम अब दसवें नंबर से पांचवें नंबर पर जा पहुंची है। यानी बहुत ज्यादा उलटफेर आज हमें पॉइंट्स टेबल में देखने को मिल गए इन दोनों मुकाबलों के बाद, क्योंकि जो टीम नौवें और दसवें नंबर पर बनी हुई थी अब वो पॉइंट्स टेबल में पांच, चौथे और पांचवें नंबर पर जा पहुंची है। इससे ज्यादा बड़ा उलटफेर तो शायद ही कभी देखने को मिला हो इस सीजन के अंदर, क्योंकि जयपुर की टीम अब 45 पॉइंटों के साथ पॉइंट्स टेबल में चौथे नंबर पर जा पहुंची है। वहीं तमिल थलाइवास 44 यानी 44 पॉइंटों के साथ पॉइंट्स टेबल में पांचवें नंबर पर जा पहुंची है। इसका मतलब ये है कि यू मुंबा जो मुकाबले शुरू होने से पहले टॉप चार में बनी हुई थी, अब वो छठे नंबर पर जा पहुंची है। हरियाणा की टीम भी अब टॉप छह से बाहर होकर सातवें नंबर पर चली गई है। यूपी की टीम जो छठे नंबर पर थी वो अब आठवें नंबर पर हमें दिखाई दे रही है। नौवें नंबर पर पुनेरी पलटन और बंगाल वॉरियर्स यानी डिफेंडिंग चैंपियन अब जा पहुंची है दसवें नंबर पर, और ग्यारहवें नंबर पर गुजरात अभी बनी हुई है और बारहवें नंबर पर नो डाउट अभी भी Telugu Titans की टीम, क्योंकि एक और मुकाबला हार चुकी है।
अब Telugu Titans 15 मुकाबले सीजन के अंदर खेल चुकी है और केवल और केवल एक जीत दर्ज है इस सीजन के अंदर Telugu Titans के खाते में, यानी ग्यारहवीं हार का सामना किया है इस सीजन के अंदर Telugu Titans की टीम ने। इस मुकाबले के अंदर लगातार खराब प्रदर्शन इस टीम का जारी है। वहीं अगर बात की जाए तमिल थलाइवास की तो ये पंद्रहवां मुकाबला था तमिल थलाइवास का और पांचवी जीत दर्ज करके ये टीम पॉइंट टेबल में पांचवें नंबर पर भी जा पहुंची है, यानी पांच जीत लेकिन पॉइंट टेबल में पांचवी पोजीशन। ये दर्शाता है कि कितना क्लोज फाइट चल रही है सभी टीमों के बीच में और अगर ऐसी ही फाइट चलती रही तो बाकी टीमें भी हमें जल्दी टॉप चार में दिखाई देने वाली है। लेकिन Telugu Titans के लिए अब उम्मीदों और खत्म हो चुकी है प्लेऑफ की और शायद एक तरीके से दरवाजे बंद भी आप कह सकते हैं, क्योंकि अब यहाँ से टीम का वापसी करना बहुत ही मुश्किल लगा है। अभी तक थोड़ा बहुत जो टीम को रोहित कुमार संभाल रहे थे अपनी कप्तानी के दम पर, आज तो वो भी इंजर्ड हो गए। इसका मतलब अगला मुकाबला खेलेंगे या नहीं उसको उस पर भी सस्पेंस बनना अब शुरू हो चुका है। यानी टीम अब पूरी अनएक्सपीरियंस रह गई है Telugu Titans के पास, वो ही कमी लगातार इस सीजन के अंदर देखने को मिली। लेकिन मुकाबले के अंदर बड़ा ही शानदार खेल दिखाया तमिल थलाइवास ने और 40 मिनट के खेल के अंदर आज 43 पॉइंट अपने नाम किए, यानी 40 मिनट के खेल के अंदर 43 पॉइंट लेने में कामयाब रही तमिल थलाइवास की टीम। वहीं अगर बात की जाए Telugu Titans की तो 40 मिनट के खेल के अंदर Telugu Titans ने आज केवल 25 पॉइंट ही कमाए हैं, यानी 18 पॉइंटों का अंतर है दोनों टीमों के बीच में। एक बड़ा अंतर आप कह सकते हैं जीत हार का है इस मुकाबले के अंदर, क्योंकि बिल्कुल भी फाइट देने में नाकामयाब रही। थोड़ी सी भी फाइट आज Telugu Titans की टीम ने इस मुकाबले के अंदर तमिल थलाइवास की टीम को नहीं दी है, जिसके चलते तमिल थलाइवास को बड़ा फायदा हुआ है और पॉइंट टेबल में 10वें नंबर से अब ये टीम जा पहुंची है पांचवें नंबर पर। यानी आने वाले कुछ मुकाबलों में अब इस टीम के पास मौका रहेगा टॉप चार में जगह हासिल करने का। तो ऐसे में चाहेगी टीम तमिल थलाइवास की कि अब ये कैसे भी करके खेल बरकरार रहे, जो ले हासिल कर लिए टीम ने, अब ये ले ना टूटे तो हमें आने वाले सीजन में अब देखने को मिलेगा कि जो टॉप छह में टीमें चल रही थी अब वो भी नीचे आते हुए नौवें दसवें नंबर पर हमें दिखाई देगी। 40 मिनट के खेल के बाद स्कोर तैंतालीस पच्चीस है, तो पहले कंपैरिजन कर लेते हैं कौन से डिपार्टमेंट में कौन सी टीम बेहतर खेली है। नो डाउट हर डिपार्टमेंट में आज तमिल थलाइवास की ही जीत हुई है, क्योंकि एक बड़े अंतर से इस मुकाबले को टीम ने जीता भी है। और आज सबसे बड़ी बात यह रही कि सागर डिफेंस में जम के चले। अभी तक तो हाई फाइव लेते हुए देखे थे, लेकिन आज तो इतने क्लोज चले गए थे कि हो सकता था कि 10 पॉइंट भी हासिल कर लेते, इतने ज्यादा पॉइंट आज उन्होंने अपने डिफेंस के अंदर ले लिए। 40 मिनट के खेल के बाद रेडिंग डिपार्टमेंट के अंदर 21 रेड पॉइंट लेने में कामयाब रही तमिल थलाइवास की टीम, यानी तमिल थलाइवास के रेडर्स ने आज 40 मिनट के खेल के अंदर 21 रेड पॉइंट अपने नाम किए हैं। वहीं Telugu Titans की बात की जाए तो Telugu Titans की तरफ से इस मुकाबले के अंदर केवल और केवल 13 रेड पॉइंट ही हासिल किए, किए गए 40 मिनट के खेल के अंदर। ये दर्शाता है कि टीम कितना कमजोर खेली। आज तो रेडिंग डिपार्टमेंट के अंदर 15 पॉइंट भी हासिल नहीं कर पाई 40 मिनट के खेल के अंदर Telugu Titans की टीम, जिसके चलते टीम को एक बड़े मार्जिन से हार का सामना करना पड़ा है और आने वाले मुकाबलों में भी अब बड़ी दिक्कत इस टीम के सामने आने वाली है। यानी अगर रेडिंग डिपार्टमेंट की बात की जाए तो दोनों टीमों के बीच रेडिंग डिपार्टमेंट में आठ पॉइंटों का अंतर रहा आज इस मुकाबले के अंदर, और वो आठ पॉइंटों का फायदा किसे मिला है? वो फायदा मिला है तमिल थलाइवास की टीम को। और इनकी जो पॉइंट्स रन रेट है वो भी अब सुधर गई है, क्योंकि दो बड़े अंतर से मुकाबले जीत चुकी है तमिल थलाइवास की टीम लगातार। यानी अब इन टीम, ये टीम अब पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आगे बढ़ सकती है इस सीजन में आने वाले मुकाबलों के अंदर, क्योंकि आज जम के खिलाड़ी चले हैं तमिल थलाइवास के। सुपर रेड की बात की जाए, आज हमें 40 मिनट के खेल के अंदर एक सुपर रेड देखने को मिली, वो तमिल थलाइवास की तरफ से आई है ये सुपर रेड। यानी आज 40 मिनट के खेल के अंदर और आज दोनों मुकाबलों के अंदर केवल एक ही सुपर रेड लगी, वो लगी तमिल थलाइवास की टीम की ओर से। वहीं डिफेंस की बात करते हैं, आज एक बार फिर डिफेंस नाकामयाब रहा Telugu टाइटंस का और तमिल थलाइवास का जम के चला है। तमिल थलाइवास के डिफेंस को तो आज रोकना नामुमकिन था, अभी तक तो ये बोला जाता कि रेडर को रोकना नामुमकिन है, लेकिन आज ये कहना गलत नहीं होगा कि तमिल थलाइवास के डिफेंस को रोकना आज नामुमकिन था, क्योंकि जो भी रेडर जा रहा था वो आउट ही होके लौट रहा था आज इस मुकाबले के अंदर। 40 मिनट के खेल के अंदर Telugu टाइटंस का डिफेंस केवल नो टैकल पॉइंट हासिल कर पाया, यानी रेडिंग डिपार्टमेंट भी खराब प्रदर्शन करके गया, केवल तेरह रेड पॉइंट, तो डिफेंस ने भी केवल नौ पॉइंट ही आज इस मुकाबले के अंदर कमाए। ये दर्शाता है कि आज पूरे मुकाबले के अंदर टीम फ्लॉप रही है Telugu टाइटंस की, जो लगातार इस सीजन में फ्लॉप चलती आ रही है, लेकिन अभी तक बराबर की फाइट दे रही थी, लेकिन इस मुकाबले के अंदर तो फाइट क्या, मुकाबला लड़ने लायक भी ये टीम नजर नहीं आ रही थी जिस हिसाब से Telugu टाइटंस की टीम ने आज मुकाबला खेला और केवल और केवल नो टैकल पॉइंट। वहीं तुलना करें तमिल थलाइवास से, तो तमिल थलाइवास ने 40 मिनट के खेल के अंदर सत्रह टैकल पॉइंट अपने नाम किए है। ये दर्शाता है कि इस टीम ने क्या आज मुकाबले के अंदर दबदबा बनाया अपना। एक तरीके से डबल टैकल पॉइंट है, केवल एक पॉइंट का ही फर्क है, सत्रह पॉइंट इन्होंने लिए हैं, उधर नौ पॉइंट लिए हैं, <laughs> यानी लगभग डबल टैकल पॉइंट हासिल करने में Telugu टाइटंस की टीम आज कामयाब रही, जिसके पीछे सबसे बड़ा नाम वन एंड ओनली सागर, जो इस सीजन के सबसे ज्यादा टैकल पॉइंट के मास्टर है, सबसे ज्यादा डिफेंस के अंदर उन्होंने इस सीजन के अंदर पॉइंट लिए हैं और आज भी सबसे ज्यादा डिफेंस के अंदर पॉइंट कमाने में वो खिलाड़ी एक बार फिर कामयाब रहा। यानी डिफेंस जम के चला और सागर एक बार फिर मुकाबले में की आप कह सकते हैं महफिल लूटने का काम करके गए, जिस हिसाब से आज उन्होंने डिफेंस किया है। एडवांस टैकल भी उन्होंने करके दिखाए, तो समझदारी वाले टैकल तो हमेशा करते ही है। यानी इस युवा खिलाड़ी के ऊपर सबकी निगाहें रहने वाली है आने वाले सीजन के अंदर भी, क्योंकि जब अगर ये अगली बार ऑप्शन में उतरेगा तो एक अलग ही धमाल देखने को मिलेगा इस खिलाड़ी के ऊपर। एक बड़ा खिलाड़ी है और सत्रह टैकल पॉइंट अपनी टीम को दिलाने में सबसे बड़ा योगदान दिया है, यानी डिफेंस आज जम के चला है तमिल थलाइवास का। वहीं ऑल आउट की बात की जाए मुकाबले में इतनी कमजोर तो Telugu Titans की टीम थी कि ना रेडिंग में चले ना डिफेंस में चले और ना ही एक बार भी ये तमिल थलाइवास की टीम को आज के मुकाबले में ऑल आउट भी कर पाए। यानी 40 मिनट के खेल के अंदर आज तमिल थलाइवास की टीम एक बार भी ऑल आउट नहीं हुई है। वहीं कंपेयर किया जाए तमिल थलाइवास की तरफ से तो तमिल थलाइवास ने आज 40 मिनट के खेल के अंदर दो बार ऑल आउट किया Telugu Titans की टीम को, यानी दबाव बनाते गए, पॉइंट्स भी लिए, ऑल आउट करने का दबाव भी बनाया। यानी बुरी तरीके से इस मुकाबले के अंदर तमिल थलाइवास की टीम ने Telugu Titans की टीम को हराया है। और Telugu Titans के फैंस शायद ही ऐसा सीजन एक्सपेक्ट कर रहे होंगे Telugu Titans की तरफ से। ऐसा तो बिल्कुल भी किसी ने नहीं सोचा था कि केवल एक मुकाबला ही ये टीम अभी तक जीतेगी सीजन के अंदर। वहीं कल एक सवाल आ रहा है कि कल के मुकाबले बता दूं तो कल ट्रिपल हेडर मुकाबले खेले जाएंगे, यानी कल हमें शुक्रवार को भी तीन मुकाबले एक से बढ़कर एक देखने को मिलेंगे, जिसकी शुरुआत कल होगी हरियाणा और बंगाल वॉरियर्स, यानी डिफेंडिंग चैंपियन कल एक बार हमें कोर्ट पर नजर आने वाली है और सामने होंगे विकास कंडोला, यानी मनिंदर वर्सेस विकास कंडोला के बीच एक बड़ी टक्कर हमें कल देखने को मिलेगी। ये मुकाबला कल साढ़े सात बजे शुरू होगा। वहीं साढ़े आठ बजे एक बड़ा मुकाबला है कल का, क्योंकि Dabang Delhi जो आज मुकाबला हारी है वो कल एक बार फिर कोर्ट पर होगी और सामने होगी बेंगलुरु बुल्स की टीम। और जब ये दोनों टीम पिछले बार इस सीजन में भिड़ी थी तो प्रो कबड्डी इतिहास की दूसरी सबसे बड़ी हार का सामना करना पड़ा था Dabang Delhi को, यानी एक बड़ा मुकाबला, एक राइवलरी वीक का एक बड़ा मुकाबला कल हम सभी को देखने को मिलेगा। वहीं कल तीसरे मुकाबले में गुजरात की टीम होगी जो पॉइंट टेबल में ग्यारहवें नंबर पर चल रही है और सामने होंगे मोनू गोयत के पटना पायरेट्स। तो देखते हैं इन मुकाबलों के अंदर कौन बाजी मारेगा। तीन एक से बढ़कर एक मुकाबले हैं, तीनों मुकाबलों की लाइव अपडेट आपको वन इंडिया प्लेटफॉर्म पर मिलेगी, तो मिस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इस मुकाबले में वापस आ जाते हैं जो मैं बता रहा था कि ऑल आउट तो तमिल थलाइवास ने 40 मिनट के खेल के अंदर दो बार ऑल आउट किया Telugu Titans को, जिसके चलते चार एक्स्ट्रा पॉइंट भी उन्होंने ऑल आउट करने के लिए 40 मिनट के खेल के अंदर Telugu Titans को आज तीन एक्स्ट्रा पॉइंट मिले, वहीं तमिल थलाइवास को केवल एक एक्स्ट्रा पॉइंट मिला। लेकिन इसका कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ओवरऑल स्कोर देखें तो 18 पॉइंटों से जीत दर्ज की है आज तमिल थलाइवास ने और पॉइंट टेबल में पांचवें नंबर पर जा पहुंची है दसवें नंबर से, यानी एक बड़ी उछाल इस टीम ने आज लगाई है। खिलाड़ियों के प्रदर्शन की बात की जाए तो अजिंक्य पवार एक बार फिर सुपर टेन लगाने में कामयाब रहे। ये युवा रेडर लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। मंजीत एक बढ़िया रेडर आज भी नौ पॉइंट लेने में कामयाब रहे, आठ टच पॉइंट और एक बोनस इन्होंने अपने नाम किया, यानी केवल एक पॉइंट से चूक गया, वरना मंजीत का आज एक बार फिर हमें सुपर टेन देखने को मिलता। लेकिन मुकाबले में जिसने महफिल लूटी है आज पूरी वो है सागर, और डिफेंस के अंदर आज सागर जम के चले और आज इन्होंने बहुत पॉइंट लिए हैं, आठ टैकल पॉइंट और एक बोनस लेने में ये कामयाब रहे हैं। टोटल नौ पॉइंट कमाने में ये खिलाड़ी आज के मुकाबले में कामयाब रहा और पूरे मुकाबले की जो कहानी लिखी है कहीं ना कहीं वो सागर के डिफेंस से ही शुरू हुई थी और सागर के डिफेंस से ही खत्म हुई, यानी पूरे मुकाबले के अंदर टीम को जीत दिलाने में, टीम का दबदबा बनाए रखने में सबसे बड़ा योगदान सागर का रहा। एक कमेंट भी आ रहा है कि सागर आने वाला स्टार है, आने वाला नहीं स्टार बन चुका है सीजन के अंदर ही। जिस हिसाब से खिलाड़ी लगातार बेहतरीन प्रदर्शन कर रहा है, बड़े बड़े डिफेंडर होने के बावजूद सबसे ज्यादा टैकल पॉइंट करने का जो रिकॉर्ड है इस सीजन का वो अपने नाम करके चल रहे हैं अभी तक। ये दर्शाता है कि ये खिलाड़ी कितना बड़ा डिफेंडर बनने वाला है, बन भी चुका है। Pro Kabaddi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि युवाओं को मौका मिलता है और उसका पूरा फायदा सागर इस सीजन के अंदर उठा रहे हैं। सागर के अलावा साहिल ने भी आज चार टैकल पॉइंट अपने नाम किए। सुरजीत सिंह कप्तान भी आज तीन टैकल पॉइंट लेने में कामयाब रहे, यानी सागर को पूरा सपोर्ट मिलता है उनकी तरफ से, सुरजीत की तरफ से। दोनों डिफेंडर हैं तो कप्तान समझते हैं कि मेरे नए डिफेंडर को क्या चाहिए, वो सारी चीजें उसको दी भी जाती हैं और उसका खेल भी उसी प्रकार का देखने को भी मिलता है। सुरजीत ने भी खुद ने भी तीन टैकल पॉइंट लिया और एम अभिषेक ने भी आज के मुकाबले में एक टैकल पॉइंट लिया और अशीरी ने भी आज एक रेडिंग पॉइंट लिया है अपने नाम टच पॉइंट, और अतुल एमएस के नाम भी आज एक टच पॉइंट इस मुकाबले के अंदर रहा। वहीं Telugu Titans की बात की जाए, गल्ला राजू ने आज नौ पॉइंट अपने नाम किए हैं, सात रेड पॉइंट यानी सात टच पॉइंट और दो टैकल पॉइंट इनके नाम रहे। आदर्श के नाम आज चार रेड पॉइंट है केवल, ये खिलाड़ी कहीं ना कहीं निराश करता हुआ नजर आया आज के मुकाबले में। संदीप कंडोला आज फिर चले डिफेंस के अंदर, चार पॉइंट लेने में कामयाब रहे, हाई फाइव लगा सकते थे लेकिन एक पॉइंट से चूक गए, यानी संदीप कंडोला का भी प्रदर्शन उनकी तरफ से सही रहा डिफेंस के अंदर, इतना कमजोर डिफेंस खेला उसके बावजूद चार पॉइंट संदीप कंडोला ने तो ले लिए। रोहित कुमार आज तीन पॉइंट कमाने कामयाब रहे, एक टच पॉइंट और एक बोनस और एक टैकल पॉइंट, और इंजर्ड भी हुए। तो देखते हैं कि आने वाले मुकाबलों में हमें रोहित कुमार खेलते नजर आएंगे। आदर्श चौधरी के नाम आज दो टैकल पॉइंट इस मुकाबले के अंदर है, यानी ये स्कोर कार्ड है जिससे आप समझ सकते हैं कि Telugu Titans ने आज के मुकाबले में कुछ भी प्रदर्शन नहीं किया है और जिसके चलते एक बड़ी हार का सामना टीम करके गई है। तो ये थे आज के दोनों Double Header के मुकाबले, जिसकी शुरुआत हुई जयपुर और Dabang Delhi के मुकाबले से, और इस मुकाबले में जयपुर ने तीस और छत्तीस यानी Dabang Delhi के खाते में गए तीस पॉइंट, जयपुर के खाते में गए छत्तीस पॉइंट और छह पॉइंटों से अपने नाम कर लिया मुकाबला। और दूसरा मुकाबला खेला गया तमिल थलाइवाज और Telugu Titans के बीच, और इस मुकाबले में तमिल थलाइवाज की टीम ने अठारह पॉइंटों से जीत दर्ज की, यानी तमिल थलाइवाज के खाते में तैंतालीस पॉइंट तो Telugu Titans के खाते में पच्चीस पॉइंट गए। तो ये थे आज के दोनों मुकाबले जिसकी अपडेट आप सभी को दी गई वन इंडिया प्लेटफॉर्म के जरिए। कल तीन मुकाबले हैं तो इन मुकाबलों की अपडेट लेना भी बिल्कुल ना भूलें। शुरुआत होगी हरियाणा स्टीलर्स और बंगाल के मुकाबले से, फिर खेला जाएगा Dabang Delhi और बेंगलुरु बुल्स के बीच मुकाबला, और कल का आखिरी मुकाबला होगा गुजरात और पटना के बीच में। तो कल ट्रिपल हेडर है और तीनों ही मुकाबलों का प्रीव्यू आप सभी को सात बजे मिल जाएगा वन इंडिया के प्लेटफॉर्म पर। मैं आप सभी के साथ जुड़ूंगा। तो अभी मेरे को दीजिए इजाजत इस लाइव सेशन में फिलहाल इतना ही। आप सभी का मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही वन इंडिया के प्लेटफॉर्म से जुड़े रहें ताकि तमाम खबरों से अपडेट होते रहें। धन्यवाद।